अग्याई थे चलिए फ्रेंड्स आज मैं आपको पताता हूं कि इस एयर का मतलब क्या है किसी भी सैटफ बोक्स में अगर यह लिखा हुआ है यह जो 3.57 का जैक है जिसके भार लिखा हुआ आयाड तो इसका मतलब क्या है और आपको क्या कर सकते हो इससे इसका बहुत benefit रिफरेंट्स यह है आई आल। इंफ्रा तो हमारे दो तरिके क्यों नहुता है एक होता इंफाराड receiver जो मारे setup box में लगता है और हमारे टीवी में लगता है जिससे हम remote से channel change करते हैं तो यह वही है same friend आप सही समझे हो infrared पर यहाँ पर transmitter नहीं यहाँ पर receiver connect होता है तो आप remote का यहाँ से extend करके किसी 3.5 mm का जया connect कराके किसी भी दूसरे कमरे में कहीं भी दूसरी location पर कहीं भी आप इसको छुपा के रख देजिए और यहाँ पर 3.5 mm का जया connect कीजिए और अपनी सहुलियत के हिसाब से आप वहाँ भी infrared receiver ले जा सकते हैं वहाँ से आप channel change कर सकते हैं और channel change कर सकते हैं easily channel change कर सकते हैं तो आप यहाँ पर 3.5 आप infrared receiver जो है आप बने बनाई भी मार्केट में बि change कर सकते हैं अगर आप हमारी next video देखते हैं तो आपको infrared receiver बना के भी दिखाएंगे जो 3.5 mm jack से connect होगा इसी में इसके थुरू आप same setup box के दो जगे आप TV चला सकते हो और अलग-अलग remote से दोनों जगे से आप channel change कर सकते हो आपकी कोई प्रोब्लम नहीं होगी जैसे आप इस पर आप channel तो एक ही जगे से चेंज कर सकते हो है आप setup box के थुरू पर इसके थुरू आप 3.5 mm jack connect करके दूसरे room में लेके जाएए वहाँ पे आप receiver लगाईए infrared receiver जो बहुत छोटा है ये सिर्फ आपको बहुत easily बन जाएगा और बहुत असानिस बन जाएगा आपको ज़्या पर मिल जाएगा आपको cable लगाना है 3.5 mm jack लगाना है और आपको connection करके connect करना है तो easily channel change हो जाएगे आपको next वीडियो में आपको ये बना के दिखाएगे आप घर पे बना सकते हैं अपने अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो friends तो share कीजिए कोई problem आए तो comment कीजिए वीडियो को लाइक करना ना भूले friends thank you friends